प्रकार के लेकिन आज के इस वीडियो में खास क्या है आज की वीडियो में कुछ ऐसे इंपोर्टेंट टिप्स मैंने बताए हैं कि जिनके बारे में अक्सा स्टुडेंट्स को कुछ डाउट्स होते हैं इसमें इसमें काफी हद तक हमारे रह जाते हैं और मिस्टेक्स होने के संभावना काफी होती है तो आज के इस लेसन में मैं आपको यही डाउट्स क्लियर कराऊंगा मैं आपको बिल्कुल एक टॉपिक जो एक एक पॉइंट इसका बहुत ही अच्छी तरीके से क्लियर कराऊंगा मैं तो चलिए स्टुडेट शुरू करते हैं हमारा आज का यह लेसन तो स्टुडेट सबसे पहले अगर बात करें हम पहला रूल कहता है कि इच ओफ आइदर ओफ या नाइदर ओफ इसके बाद हमेश्या प्लूरल नाउन या प्रोनाउन आता है यानि कि दुबारा सुझे इच ओफ आइदर या नाइदर ओफ अगर लगा हुआ है तो इसके बाद हमेश्या जो नाउन या प्रोनाउन होता है वो क्या आता है प्लूरल आता है इस चीज के आपने ध्यान करना है जैसे एक्जांपर के तोर पे इच ओफ दा बॉइज है अपने इच ओफ यहां मर पास है इच ओफ और इसके साथ हमार पास जो नाउन आया हमार पास बॉइज लेकिन इस पर छोड़ा से एक ध्यान रखना आपने अब यह कई बाते कि हमार पास जो वर्ब है यहां अक्सर स्टुडेंट गलते कर देते है इच ओफ नाउन आप जएगा देना है इस चीज का अपने ध्यान में रखना है कि हमारे पास जो वर्ब लगेगी वह मर पास क्या इच एक एकोर्डिक तो यहां सिंगलर वर्ब ही लगेगी इस चीज का अपने ध्यान में रखना यह अक्सर कन्फूजन पैदा करता है दूसरा नूब इसके क्या लगता है जैसे each of either of and either of के बाद जब भी noun या pronoun कोई भी दर्ज़े से लगता है तो उसके बाद हमेश्या जो भी noun लग उसके बाद हमेश्या पुससे पहले क्या आएगा हमेश्या दी का प्रयोग किया जाएगा ये भी ध्यान रखना है आप इसके अंदर भी जैसे देख सकते हो each of the students देखे रूल पहले बढ़ाई है कि each of के बाद हमारे पास आगया क्या plural आगया है noun लेकिन plural noun से पहले हमने क्या करना है हमने आर्टिकल दी का प्रयोग करना है और बाकी का रूल वही है वर्व हमारी singular ही आएगी क्योंकि हमने इसके इसको यूज करना है तो इस इसका आपने जुरूर ध्यान में रखना है कि ये अक्सर confuse पैदा आपके मन में ना कर सके अगला रूल अगर इसका देखे क्या करता आए यह इच आइदर नाइदर यह जब इसका विसमें के लिए इस एधर या नाइधर है और नहीं इनके साथ अब इसमें थोड़ा सा आपने ध्यान रखना है कि अगर आज आता है तो नाउन या प्रणाउन प्लूरल आएगी और इसमें यह करता है कि इस आइधर नाइधर अकेले हैं इसके साथ और नहीं लगा हुआ है तो फिर इसके साथ वर्फ नाउन और प्रणाउन क्या लगेगा सिंगुलर लगेगा और वर्फ भी फिर सिंगुलर ही आएगी तो इस चीज़ का भी आपने ध्यान रखना है यह पॉइंट जो है जरूर थोड़ा सा नोट करने वाड़े चीज़ है इस एस एक्जामपर के तोर पे इच मैन हैस विजिटीड देयर अभी हां देखे देखे इच आगया तो इसके बाद हमेरे पास क्या मताया है यहां नाउन हमेरे पास क्या है लगा तो यह और आपने रखना है क्योंकि यही अकसर मिस्टेक्स है जो अकसर हमारी होती है इसमें उस्चीज का आपने ज्छान में रखना है यह सबजेक्ट के लिए हो इस्ट किसी संटेम्स में इस ऐगर यूज हो रा है तो क्या करना होता है तो इसका उजण के बाẦ तो एज का प्रियोग आप एज कहां लगाएंगे सबजेट के बाद यूज़ करेंगे उसको सबजेट के बाद आप एज जो वर्ड है वो as a subject अगर आ रहा है तो उस एज को आप सबजेट के बाद यूज़ करोगे और उसके बाद क्याता है word is used यानिकि जो वर्व होती है अब इसके एक्जाम्पल देखें जैसे वी इच है अब देखिए यहां यह क्या कहा था भी सब्जेट के लिए हो इच का प्रियोग सब्जेट के बाद यहां हमने इच का देखिए यह मारे पास वी है तो इच का यूज हमने क्या करना है सब्जेट के बाद We Each इस प्रकार से हमने तो यहां We Each Have तो वर्ब हमारी कि आज़ेगी फिर क्योंकि वर्ब हमारी एजे यहां We के अकोर्ट्टिंग आ रही है तो We Each Have Advised His, Him Advised Him to Stop Drinking तो इस प्रकार से थोड़ा सा इसको आपने ध्धान में रखना और इस बात को जरूर आपने की यहां पर जो है हमने ऑक्जिलरी वर्ब रोती है उस से पहले और सब्जैट के बाद में इच में एक प्रियोग किया जाएगा जिघारा आधाना। सब्सक्राइब यह थोड़ा सा कंफ्यूज करने वड़ा आपका पॉइंट है और इसका अगला पॉइंट देखिए क्या करता है देखिए एक चीज यह रिखिए हाँ both of तो कहते हैं यह both of यूज़ पर टू परसन both of जो है हमेशा दो आदमे के लिए यूज़ किया जाता है यह सब को पता है both of the boys, both of the men both of the students, both of the teachers तो both हमेशा दो के लिए यूज़ किया जाता है अब इसमें जो धान देने वाड़ी बात क्या है देखें जैसे एक्जाप्र के both of the two students आर गिल्टी तो यह हमने लगा दिया both of हमेशा किसके लिए दो के लिए यूज़ कर दिया यह चीज़ आगी इसमें चीज़ धान देने वाड़ी बात यह है कि देखें बोध हमेशा कभी भी negative sentence में यूज़ नहीं किया जाता इस point को आपने जहान रखना है फिर एक बार सुनिज़े बोध हमेशा affirmative sentence में ही यूज़ किया जाता है बोध कभी भी negative sentence में यूज़ नहीं किया जाता इसका आपने जहान में रखना है इसके एक्जामपल देखें जैसे बोध ओफ देम आर नोट गोईग अब एक यह sentence है बोध ओफ देम आर नोट गोईग तो यह sentence आपका wrong है grammatically wrong है यह sentence आपका सही नहीं है क्योंकि sentence negative है तो negative है तो आप बोध ओफ का यूज़ नहीं करेंगे तो वहाँ आप इसको correct करना हो तो कैसे करेंगे तो आप लिखोगे neither neither of two is going neither of two is going तो आप यहाँ पर बोध ओफ की बजाएकर sentence आपका negative है तो आप neither का use करेंगे आप महाँ पर बोध ओफ का use नहीं करेंगे तो इस point को आपने धान में रखना कि बोध ओफ जो है वो दो person के लिए use किया जाता है दो व्यक्तियों के लिए use किया जाता है लेकिन केवल affirmative sentence में negative sentence में बोध का परियोग नहीं किया जाता तो student यह हमाराज का छोटा सा एक lesson था lesson छोटा ज़रूर था लेकिन इसमें कुछ ऐसे मैटकून टीप्स थे जो अक्सर हमें mistakes करने पर मजबूर करते हैं जब हम इनका use करते हैं जब आप subject verb agreement के इंदर खास तोर से इसकी बहुत ज़्यदा आउशक्ता पड़ती है तो उस समय भी हमारे मन में यह confusion पैदा करते हैं तो उमीद करता हूँ कि इस lesson के को देखने के बाद आपका जो confusion था रिस्टिबूटिव प्रणाउंस के यूजिज के बारे में तो वो confusion आपका दूर हुआ होगा और यह जो महतापॉन टिप्स होते हैं जिस प्रकार से 4.5 पॉइंट है यह महतापॉन टिप्स हैं जो आपके हर प्रकार के एक्जाम चाहिए आप competitive एक्जाम से चाहिए आप बोर्ड एक्जाम के प्रिप्रेशन कर रहे हैं तो हर एक्जाम के अंदर यह टिप्स आपके काम आने वाले हैं तो स्टुडेंट्स आज के इस lesson में इतना ही उमिद करता हूँ लेशन आपके लिए फाइदे बन साबित होगा और इसी प्रकार से लगातार आप मेरे साथ बने रहे हैं फिर मिलते हैं बहुत ही जल्दी एक और नए इंपोर्टेंट टॉपिक्स के साथ तब तक हैव नाइस दे थैंक्यू